स्टार्ट करते हैं जी आज का लेक्चर। इस लेक्चर के अंदर हम streamlit को यूज़ करेंगे और एक stock market app बनाएंगे जिसके अंदर हम stock market के ट्रेंड्स को प्रेडिक्ट करेंगे यूजिंग the app. और इस ऐप के अंदर जितना भी कोड होगा सारे के सारा आपको एट the end provide कर दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने गिटहब की रेपोजिटरी का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप इसको कोड को चेक कर सकेंगे आफ्टर this lecture. Start करते हैं, मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जब भी आप कोड यूज़ करें प्लीज़ क्रेडिट दें जिसका कोड हो। और ये कोड जो है बेसिकली मेरा और मेरे एक प्रीवियस स्टूडेंट मोहम्मद अली भट्ट, हम दोनों का ये बनाया हुआ कोड है। उन्होंने इस असाइनमेंट को सबमिट करवाया था as one of the part, और फिर इसको मैंने मॉडिफाई किया to increase the capability of this app. तो credit goes to Mohammad Ali Bhatt, मैं उनके कैगल का लिंक भी आपके साथ लेटर ऑन शेयर कर दूंगा। इस तरीके से जब आप क्रेडिट देते हैं जिसका काम होता है तो आपको भी समझ आती है कि यार जब हम काम करेंगे तो हमें भी क्रेडिट मिलेगा। कर भला सो हो भला, भले का अंत भला। इसी के साथ ही अपना लेक्चर में आगे लेके चलता हूँ। ऐप का नाम है नंबर टेन ऐप है हमारे पास, stock market की ऐप। और हमारे पास यहाँ पे ऐप डॉट पाई फाइल मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। ये सारी की सारी ऐप का कोड है which I am gonna show you today. और सेकंड आपके पास कॉन्फिग डॉट टॉमल की फाइल है, ठीक है। कॉन्फिग डॉट टॉमल के अंदर आप प्राइमरी कलर अपने सेट करते हैं, बैकग्राउंड का कलर भी सेट कर सकते हैं, and then you can change other colours as well inside Python, यानी कि सेकेंडरी बैकग्राउंड कलर हो गया, टेक्स्ट कलर हो गया, फॉन्ट वगैरह, आप सारा कुछ थीम के हिसाब से सेट कर सकते हैं। और ये कॉन्फिगर, कॉन्फिग टॉमल फाइल को एट the end आपने जब डिप्लॉय करना होता है, वहाँ पे जहाँ पे लास्ट टाइम मैंने आपको सीक्रेट सेव करने का बताया था, वहाँ पे आप इन, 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 अ, कमेंट्स को भी वहाँ पे लिख सकते हैं थीम की बेस पे, ठीक है। तो ये कॉन्फिग टॉमल फाइल पहले बनी हुई है, बट ऐप डॉट पाई के ऊपर हम बात करते हैं। हमारी ऐप जो दिखती कैसी है पहले मैं आपको दिखा दूं, फिर उसकी फंक्शनैलिटी के ऊपर हम बात करेंगे। मैं यहाँ से, अ, सी डी बैक जाके, ये है हमारी app number ten. So, uh, let's see, मैं यहाँ से अपना टर्मिनल दोबारा से ऑन करता हूँ और इस ऐप को चलाने की हम कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पे कोंडा डी एक्टिवेट करता हूँ जो मेरे पास पहले से एक्टिवेट हुआ पड़ा है, एंड then माम्बा भी डीएक्टिवेट मैं यहाँ से करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे mamba activate streamlit underscore E N V, ये मेरा एक्टिवेट हो गया एनवायरनमेंट। मैं जाता हूँ अपनी तेरह नंबर streamlit के अंदर एंड दस नंबर हमारी ऐप है। यहाँ पे मैं streamlit run dot, app dot py यहाँ से रन करता हूँ, और जैसे मैंने इसको रन किया है it will take some time, और उसके बाद ये streamlit की ऐप हमारे पास ओपन हो जाएगी। I can show you that app. तो ये ऐप हमारे पास कुछ इस तरीके से ओपन होगी। इस ऐप के अंदर हम क्या करने वाले हैं और कौन-कौन सी चीज़ें इस ऐप के अंदर हैं, I am gonna show you that one as well. इससे आपको क्या होगा कि आप इन इस, इस प्रोजेक्ट को अच्छे से समझ पाएंगे। एंड you can see कि ये अभी कनेक्ट कर रहा है, then इसके बाद ये इसके ऊपर और भी काम होगा। It depends on the thing कि आप किस तरीके से इसको यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा।
अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास किस तरीके से ऐप चलती है। अभी ये हमें एरर दे रही है, अब हम देखते हैं कि हमारे पास क्यों एरर दे रही है। Let me सी, मैं यहाँ पे वापस आता हूँ। ये एरर मुझे इस वजह से दे रही है because inside this एक algorithm we are using several libraries जो मेरे पास मैकबुक की वजह से नहीं इंस्टॉल। फॉर एग्जांपल ये प्रॉफिट लाइब्रेरी जो है इसको इंस्टॉल करना है, एस के लर्न और साथ में टेंसरफ्लो की केरास भी है। सो, इस वजह से I have to actually activate my T F underscore E N V environment, क्योंकि उसके अंदर मैंने ये इंस्टॉल किया है। अगर आप अपने पीसी पे कर रहे हैं तो you can install TensorFlow, Keras, Prophet और ये सारी की सारी लाइब्रेरीज आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे T F underscore E N V को चलाने के बाद जब मैं ऐप को रन करता हूँ, नाउ आई कैन सी कि मेरी ऐप जो है नाउ इट्स रनिंग, और इस ऐप के अंदर मेरे पास कुछ डिफरेंट किस्म के जो है वो बैकग्राउंड की बेस पे यहाँ पे डार्क थीम मैंने रखी हुई है पहले से ही और वॉलपेपर डिफरेंट लगाया हुआ है। ये बेसिकली इस ऐप का मेन फ़ायदा ये है कि इस ऐप के अंदर आपको प्रॉपर ऐप बनाने का तरीका मिल जाएगा। हमने यहाँ पे डेट रखी हुई है ज़ीरो एक दो हज़ार बीस से लेके, यानी कि जनवरी 2020 से लेके दिसंबर 2020 तक का डेटा है। ये सारे का सारा डेटा है और इस डेटा के बेस पे आप अपनी जो ऐप का मेन तरीकाकार निकाल सकते हैं stock market के डेटा के बेस पे। We will see that. फिर हमारे पास यहाँ पे हम डेटा विजुअलाइजेशन में प्लॉट हमने किया closing price of the stock, तो ये हमारे पास प्लॉटली के थ्रू एक क्लोजिंग प्राइस आ गई है। And then we can have further inputs from here कि आप यहाँ पे देखें कि किस कॉलम को आपने फोरकास्ट करना है। तो फॉर एग्जांपल मैं एडजेसेंट क्लोज को यहाँ पे करता हूँ, तो अगर डेटा स्टेशनरी होगा तो ये ट्रू आ जाएगा या फॉल्स आ जाएगा। जो डिफरेंट किस्म की टर्म्स हैं streamlit के अंदर आप इनको लगा सकते हैं जो आपके पास टाइम सीरीज़ की हैं। टाइम सीरीज़ के जितने लेक्चर्स मैंने अपलोड किए हैं आपको पता होना चाहिए कि टाइम सीरीज़ में हमारे पास जो डिफरेंट किस्म की स्टेशनरिटी होती है, सीजनैलिटी होती है, या हमारे पास जो डिफरेंट कोरिलेशन या मल्टी कोरिलेशन होता है वो क्या चीज़ें होती हैं। खैर ये इस तरीके से हमारे पास जो ऐप है वो आ रही है। अब आप देख सकते हैं सीजनैलिटी भी है, रेजिडुअल भी है, हमारे पास पी डी क्यू की वैल्यू भी आप लगा सकते हैं अरीमा और सरीमा मॉडल के लिए, और यहाँ पे आप पी की वैल्यू भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। So it's totally up to you. For example मैं सिक्स सेलेक्ट करता हूँ तो ये मेरे पास बेस्ट मॉडल और उसके रिजल्ट यहाँ पे आ जाएंगे। And at the end I can forecast the thing for next few days. मैं यहाँ पे बीस दिनों के लिए फोरकास्ट अगर करता हूँ, मैं एंटर करूँगा, ये ऐप रन होगी, एट the end मेरे पास Prediction आ जाएंगे टाइम सीरीज एनालिसिस की बेस पे। ये एक्चुअल डेटा है और वो हमारे पास जो है ये प्रिडिक्टेड डेटा आ जाएगा, ठीक है। And then we can actually draw the prediction at the end of the same app. अब यहाँ पे आप देखें कि मॉडल जो यहाँ पे सिलेक्ट हुआ है वो सरीमा का हुआ है। इस ऐप के अंदर कुछ थोड़ी सी जो मजबूरियाँ मैं कहूँगा जिनको हमने चेंज करना है, we are going to do that. अब आप देखते हैं कि इस ऐप के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व हैं and how you have to change this app. आपने पहला काम ये करना है कि जब इस ऐप के कोड को गौर से देखना है तो ये सारी की सारी लाइब्रेरीज हैं आपके पास। मैं यहाँ पे एक लाइब्रेरी इंस्टॉल करता हूँ पिप रेक्स के नाम से, इसी एक टेंसरफ्लो के एनवायरनमेंट के अंदर, ताकि मैं इसकी रिक्वायरमेंट फाइल भी यहीं पे बना दूँ and which will help us in future as well. तो यहाँ पे जनाबे वाला हमारे पास streamlit है, याहू फाइनेंस की लाइब्रेरी है जिसके थ्रू हमारे पास stock market का डेटा आता है, पांडा है, नमपाई है, मैटप्लॉटलिब है, सीबॉर्न है, प्लॉटली के ग्राफ्स के लिए, डेट टाइम जो है हमें डेट को निकालने के लिए होता है कि कौन सी डेट कहाँ से कैसे चल रही है। एंड then हमारे पास यहाँ पे जो है वो टाइम डेल्टा आ गया और सीजनल डिकम्पोजिशन है, स्टैट्स मॉडल की लाइब्रेरी हमने करनी है। देन प्रॉफिट मॉडल है, ये बेसिकली मेटा का मॉडल है, मेटा यानी कि फेसबुक का मॉडल है जो टाइम सीरीज के लिए हम यूज़ करते हैं। रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर है, मीन स्क्वायर्ड एरर है, सिक्वेंशियल है, L S T M, dense है and then min max scaler है। बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज इसमें यूज़ भी नहीं हुई, but you have to use that. मैं यहाँ पे पिप रेक्स की कमांड चलाता हूँ ताकि मेरे पास इसकी एक रिक्वायरमेंट फाइल बन जाए, कौन कौन सी लाइब्रेरीज आपको चाहिए, एंड you will see कि हमारे पास यहाँ पे फाइल बन जाएगी इन अ मिनट, क्योंकि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा लाइब्रेरीज हैं यहाँ पे इसके अंदर यूज़ हो रही हैं, इस वजह से इसको थोड़ा टाइम लगेगा। बाय द वे जितनी देर ये चल रहा है आपको मैं दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास लेआउट जो है आप वो भी सेट कर सकते हैं अपनी पेज की लेआउट। अगर वाइड नहीं रखनी तो आप यहाँ पे नॉर्मल जो है वो अपने पास लेआउट रख सकते हैं, और इनिशियल जो साइड बार है आप इसको जो है वो साइड पे भी कर सकते हैं, मतलब ये कि आप इसको कोलैप्स कर सकते हैं। मैं दोबारा से आपको अपनी ऐप दिखाता हूँ जिसके अंदर ये सब कुछ चल रहा है, so you can have a look कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। ये हमारे पास ऐप है, ठीक है, और यहाँ से आप अगर इस पर क्लिक करेंगे then you can actually collapse your side bar. तो ये इसके अंदर फंक्शन जो कोलैप्स का है वो इसी वजह से है। इनिशियली जब स्टार्ट होगी ऐप ये कोलैप्स हो जाएगी और यहाँ से आप अपनी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मेरे पास 2010 से लेके फॉर एग्जांपल 2020 के दिसंबर तक का डेटा है और ये मेरे पास डिफरेंट स्टॉक्स हैं। कोई भी आप कंपनी सेलेक्ट कर सकते हैं, एप्पल कर सकते हैं, Microsoft, Google, Meta, Tesla, Nvidia, Adobe, PayPal और देर आर मैनी अदर आपके जो हैं टिकर्स हैं आपके पास मौजूद हैं which you can actually choose. तो मैंने एप्पल का किया, यहाँ से मैं मॉडल सेलेक्ट करता हूँ प्रॉफिट का, तो ये मेरे पास एप्पल के ऊपर, एप्पल के स्टॉक के ऊपर मेटा का जो प्रॉफिट मॉडल है वो लगेगा और मेरे पास प्रेडिक्शंस आ जाएंगी बाय रनिंग दिस ऐप. ठीक है, Prediction कैसे आएंगी? ऑब्वियसली आपका मॉडल जो है वो ट्रेन होगा and sometimes it takes a lot of time for training, और उसके बाद ये आपको एट द एंड रिजल्ट देता है। और प्रॉफिट के जो मॉडल्स हैं वो कुछ इस तरीके से फोरकास्ट करता है, यानी कि स्टार्ट में आपके पास ये सारा ट्रेंड आ रहा था, फ्यूचर में क्या ट्रेंड आएगा you can actually see that as well. और यहाँ पे अगर गौर करें तो यहाँ पे मोहम्मद अली भट्ट साहब ने जब ये इसको बनाया था उसकी गिटहब और बाकी चीज़ें भी इसमें दी हैं। So I actually provided all the code over here. Okay, so इस ऐप के अंदर आप डिफरेंट मॉडल सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको टाइम सीरीज़ का पता है, सरीमा, सरीमा, सरीमैक्स, रैंडम फॉरेस्ट, एल एस टी एम, कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर सेलेक्ट करता हूँ for time series analysis, then it will show me the last plot based on the random forest regressor, which is not really good, क्योंकि जाहिर बात है मैंने इस पर अच्छे से काम नहीं किया हुआ। तो मैंने एल एस टी एम को चूज़ किया and now you can see कि मेरे पास जो एल एस टी एम मॉडल है it might provide in a best way, और ईपॉक्स मेरे पास रन हो रहे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखें ये ईपॉक्स रन हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे, and based on those epochs I am having results in the app, ठीक है। And now you can see कि हमारे पास एक्चुअल और प्रेडिक्टेड यहाँ पे इस एल एस टी एम की बेस पे यहाँ पे कैलकुलेट होगी। सो यूजुअली समटाइम्स आपकी जो Prediction है वो ज़्यादा हो तो वो आपको नज़र नहीं आएगी। तो मैं सरीमा के ऊपर क्लिक करता हूँ तो now it will be calculated based on SARIMA model from stats model library. ठीक हो गया। अगर मैं इसको बिल्कुल बंद कर देता हूँ, स्टिल यू कैन सी कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद हैं और ये Prediction एट द एंड होती है। जब भी आप stock market का डेटा या किसी भी मार्केट का डेटा उठाते हैं, फॉर एग्जांपल बिटकॉइन का डेटा उठाते हैं, you have several techniques to predict future data. आपके पास अगर डेटा बहुत ज़्यादा मौजूद है, फॉर एग्जांपल यहाँ से मैंने इसको दो हज़ार बीस से, बल्कि दो हज़ार बीस की बजाय अठारह से अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड, आ, ये बल्कि नहीं, इससे ज़्यादा नहीं होगा, लेट्स सी अगर एक साल से ज़्यादा सेलेक्ट होता है, yes we can select more data as well. तो उसकी बेस पे आप अपनी जितना ट्रेनिंग में डेटा रखेंगे उतना आपका मॉडल थोड़ा सा स्लो काम करेगा। तो ये चार मॉडल हैं, SARIMA, random forest, L S T M and prophet, और इन चार मॉडल्स की बेस पे आपके पास यहाँ पे, अ, जो है वो डेटा आ गया। अच्छा जी, न्यूरल नेटवर्क से लेके हर एक चीज़ है। ये जनाब आपकी ऐप का टाइटल हो गया, सब हेडर आप रख सकते हैं। आप इमेज का यू आर एल देंगे तो वो image as a cover image आ जाएगी फॉर streamlit app, जैसे हमारे पास इस ऐप के अंदर ये वाली एक कवर इमेज आई है। So you can do that as well. और जैसे ही आप इस, इस कवर इमेज के ऊपर काम करते हैं, you can change this cover image as well. Side bar आप इस तरीके से रख लेते हैं जो हमने, अ, पैरामीटर्स रखे हैं। Start date and end date के लिए आप डेट की इनपुट जब लगाते हैं तो कैलेंडर सा शो हो जाता है। And then these are the stocks which you can add. I mean जितने भी स्टॉक्स आप, आप जिन पे काम करना चाहते हैं, you can add the list of those stocks like this. ये जो टिकर लिस्ट है, ठीक है, ये लिस्ट ऐड कर देते हैं। फिर इसमें से आप सेलेक्ट करते हैं कि कौन सी टिकर को आपने चूज करना है। Then you have this command जो डेटा को डाउनलोड करती है based on the ticker and start and end date. इसकी बेस पे आप ऑनलाइन वेब स्क्रैप करते हैं या डेटा को फेच करते हैं from Yahoo finance library. Y finance library जो है बेसिकली ये आपको रियल टाइम डेटा देती है स्टॉक्स का, रियल टाइम यानी कि पिछला डेटा भी और इस वक्त जो मौजूद है वो भी। And then you write this data, और इसके बाद आप डेटा को प्लॉट करने के लिए ये वाली चीज़ लगाई है। एंड then इस app के अंदर काफ़ी ज़्यादा और चीज़ें हैं जिसके अंदर फॉर एग्जांपल अगर आपने स्टैट्स मॉडल की लाइब्रेरी को यूज़ करना है then you need to decompose the data, क्योंकि टाइम सीरीज़ के अंदर आप डेटा को डीकम्पोज भी करते हैं ताकि आपके पास डिफरेंट लेवल्स ऑफ डेटा जो हैं वो आ जाएँ। इसके बाद आपके पास अगर आपने सरीमा मॉडल यूज़ करना है, रैंडम फॉरेस्ट करना है, एल एस टी एम या प्रॉफिट, तो आपके पास ये चार ऑप्शन है। अब मल्टीपल ऑप्शंस भी बना सकते हैं, more than eight, more than ten, more than fifty भी यहाँ से बना सकते हैं अगर आपने बड़े सॉफ्टवेयर पे काम करना है या app पे काम करना है। तो हमने ये चार इस वजह से रखे हैं because this is more than enough. तो आप यहाँ से मॉडल सेलेक्ट करते हैं सरीमा का, और अगर सरीमा होगा तो ये सारे काम चलेगा, ठीक है। और आपके पास एट द एंड इस तरीके से Prediction आ जाएगी और ये सारा कोड चलेगा। अगर रैंडम फॉरेस्ट होगा तो यहाँ पे रैंडम फॉरेस्ट का सारा कोड आ गया कि क्या क्या करना है, जो आपने Machine Learning में किया हो वो सारी चीज़ें यहाँ पे एट द एंड फिगर तक। अगर आप एल एस टी एम सेलेक्ट करते हैं तो आपने एलिफ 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 लगा के इस तरीके से आपने इस पूरे लूप को लिख लेना है, ठीक है, और कंडीशंस को लिख लेना है। अगर एल एस टी एम है तो इतना चलेगा, अगर फलां है तो इतना चलेगा। यहाँ पे ईपॉक्स मैंने टेन रखे हुए हैं, you can increase that to fifty, it's totally up to you. अगर मैं इसको फिफ्टी करता हूँ ऑब्वियसली मेरे पास डेटा जो है वो अच्छा आएगा, but at the end it depends कि हमारा डेटा कितना ज़बरदस्त काम करता है। ये हमने दस या पाँच इस वजह से रखे थे because most of the times आपकी मशीन जो है इसको नहीं तरीके, नहीं सही तरीके से हल कर सकती, तो इस वजह से दस मेरे ख्याल से इनफ है। एंड then हमारे पास जो लास्ट में अगर प्रॉफिट मॉडल सेलेक्ट होता है तो आपको ये इंस्टॉल भी करना पड़ेगा बाय the way, और आप इस तरीके से इसे रन करते हैं। डेटा आप देते हैं डेट का और कॉलम देते हैं कौन सा आपको चाहिए, एंड एट द एंड आपके पास यहाँ पे पूरा प्रॉफिट मॉडल जो है वो रन कर जाता है। सो बेस्ड ऑन that ये प्रॉफिट मॉडल यहाँ पे रन कर रहा है, और ये प्रॉफिट मॉडल बेसिकली आपको मैंने ऑलरेडी समझाया हुआ है टाइम सीरीज़ के लेक्चर्स के अंदर, और हमने बाकायदा इस पर पूरा एक लेक्चर तैयार किया था कि किस तरीके से already trained model profit model basically जो फ्यूचर प्रिडिक्ट करता है, मेटा ने इसको प्रॉफिट का नाम दिया है, प्रॉफिट मॉडल का नाम दिया है, you can use that one. अच्छा जी, लास्ट पे गिटहब के यूआरएल आप ऐसे दे सकते हैं इमेजेस के, और रीडायरेक्ट यूआरएल आप इस तरीके से दे सकते हैं, and then at the end आपके पास ये फुटर आ जाता है which you can add like this, जो मैं अभी आपको app पे दिखा देता हूँ। ये जो फुटर है ये बेसिकली ये वाला फुटर है जो नीचे क्रेडिट्स आ रहे हैं और बाकी चीज़ें आ रही हैं, सही है। सो इसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं एंड एट द एंड आपकी ये पूरी app जो है वो बन के आपके सामने आ गई। अब कॉन्फ़िगर टोमल की फाइल का क्या मकसद है, अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास बेस जो है वो डार्क रखी हुई है, ठीक है, और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर हमारे पास ये वाला है which is kind of black colour, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से इस कलर को चेंज कर सकते हैं, और उसको चेंज करने के लिए आपको बेस्ट वे मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे आप कलर पिकर पे जाएं, गूगल पे लिखें कलर पिकर, और ये कलर पिकर आ जाएगा। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा बैकग्राउंड कुछ इस तरीके का लाइट सा हो, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से ये हेक्स कोड कॉपी करूँगा, ठीक है, ये वाला हेक्स कोड मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं इसको बैकग्राउंड कलर के इधर जाके पेस्ट कर दूंगा, तो मेरा कलर ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। फिर सेकेंडरी बैकग्राउंड कलर के लिए मैं थोड़ा सा टील कलर ले लेता हूँ, something like this. मैं यहाँ से इसे पकड़ता हूँ कलर के हेक्स कोड को, वापस जाते हैं कोड के अंदर और यहाँ से इसको रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। सो हमारे पास दो कलर्स हो गए जो सेकेंडरी और, अ, प्राइमरी हमारे पास था। फॉन्ट मोनोस्पेस का आप कोई भी रख सकते हैं, टेक्स्ट का कलर जो है वो आपने इस तरीके से रखना है, ये भी रख दें, डार्क रखना है तो डार्क भी रख दें। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट का कलर जो है वो डार्क कोई लेके आता हूँ, पर्पल टाइप, यहाँ पे ये वाला। मेरी कॉम्बिनेशन कलर्स की इस वक्त सही नहीं है, I am just giving you an example, so don't think in a way कि ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, राइट। ये मैंने इसको अपडेट किया, now we will see our app, और इसको अगर हम रिफ्रेश करते हैं, still the colours are same. Reason क्या है, we will, we will try to rerun this just in a minute and then we will see कि हमारे पास ये काम करते हैं या नहीं करते कलर। अभी ये नहीं किया काम, मैं इसकी ऐप को बंद करता हूँ, यहाँ से इसको क्लोज करता हूँ and then I will rerun the app just to see if there are few changes happening और नॉट। अगर ना हुई then we will change the, the other files. Okay, there are no changes yet. Let's see कि कहाँ पे मसला है। सो हम अपने कोड में वापस जाते हैं और कोड में जाके देखते हैं कि कॉन्फ़िगर टोमल, ये जो डार्क हमने, अ, बेस वगैरह और बाकी चीज़ें ऐड की हैं, क्या इनको हमने यहाँ पे अटैच भी किया या नहीं किया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं लेआउट वाइड, ये आ गया हमारा दैट वन, दोबारा से जाके देखते हैं, इसको मैं रन करता हूँ and now it's looking good to me, लेकिन ये वाइट कलर हमारे पास आ गया, दैट्स ऑलरेडी गुड। और बेसिकली आप इसके कलर जब ऐप को डिप्लॉय करेंगे then this config toml file will work. अभी के लिए यहाँ पे कोई भी चीज़ हमने ऐड नहीं की कॉन्फ़िगर की, so that is why it's not working. Yes, we didn't add anything yet. यहाँ पे आप कर सकते हैं, अगर आपने मार्कडाउन का स्टाइल यहाँ पे चेंज करना है फुटर का, वो आप कर सकते हैं, but otherwise everything is working as it was done before. So मेरी तरफ से यहाँ पे ये ऐप इस तरीके से काम करती है। आपने क्या करना है, अब इस ऐप को देखना है अच्छे तरीके से, और हमारे पास ये, अ, ये जो पूरे का पूरा कोड है, you can have a look on that, और इस कोड में आप चेंजेस करके इसको अपना बना के अपनी सीवी में लगा सकते हैं। द थिंग इज़, बिल्कुल एज इट इज़ ना लगाइएगा, क्योंकि ज़ाहिर बात है अगर हमने भी ये ऐप बनाई है तो हमने खुद से कोडिंग नहीं लिखी, ज़ुबान हमने नहीं लिखी, people have written down that one, तो हमने सिर्फ उसको मॉडल से लिया है और इस ऐप को बनाने में हमने चेंजेस किए हैं। आप चार मॉडल्स की बजाय तीन चार और ऐड करें, इसके अंदर जी आर यू ऐड करें या डिफरेंट ट्रांसफ़र लर्निंग के मॉडल्स ऐड करें ताकि इसमें कुछ चेंजेस नज़र आएँ, ठीक है। ये ऐप आपको मैं अपलोड कर दूंगा। अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, go for it please.
Do it. क्यों? क्योंकि ये हमें हेल्प आउट करता है टू रीच मोर पीपल। अगर आप नहीं करते तो उसका भी कोई नुकसान नहीं है हमें, बट लाइक शेयर सब्सक्राइब करने का एक थोड़ी सी अप्रिशिएशन मिल जाती है। ठीक है जी, अब दूसरी ऐप की तरफ चलते हैं।